Hello friends, welcome back to my channel sweet corn. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ गर्मा गर्म फूला हुआ पूरी के रेसिपी और उसके साथ छोले के रेसिपी। कैसे मैंने फूला हुआ पूरी बना लिया और छोले में मैं कुछ ऐसे मसाला डालूँगी जिससे इसका टेस्ट बड़ा अच्छा आ जाएगा और पूरी को मैं बहुत ही फूला हुआ बनाऊँगी। तो उसका भी ट्रिक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप ऐसे फूला हुआ पूरी बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल का नया दोस्त हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरी बनाने के लिए मैं यहाँ ले लूँगी डेढ़ कप आटा। डेढ़ कप आटे में मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और फिर मैं उस पर डाल दूँगी एक चम्मच देसी घी और फिर मैं डाल दूँगी एक चम्मच रिफाइन ऑयल। आप सिर्फ घी से भी इसको बना सकते हो या घी रिफाइन ऑयल दोनों मिक्स करके बना सकते हो। फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। घी और रिफाइन ऑयल को अच्छी तरह से आटे के साथ मैं मिक्स कर लिया। अब इस पर थोड़ा थोड़ा पानी डालूँगी और एक डो बनाऊँगी। रोटी पराठे के लिए जैसे डो बनता है नरम सा, उससे थोड़ा हार्ड, मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं, मीडियम टाइप के डो में बनाऊँगी। देखिए मेरा डो बनके तैयार होगा, ऐसा होगा, ज़्यादा नरम नहीं बनाया। अब इसको ढाके मैं 20 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। इसी टाइम पे मैं छोले बना लूँगी। यहाँ मैं 200 ग्राम छोले ले लिए थे और उसको रात में मैं भिगो के रख दिए थे, उसको मैं बॉईल कर लिया। उसके साथ एक बड़ा साइज़ का आलू ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में मैं काट लिया था और उसको भी बॉईल कर लिया। देखिए छोले को ऐसे ही मैं बॉईल कर लिया, इससे ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे तब खाने में अच्छा नहीं लगेगा। मैं कढ़ाई पे दो टेबल चम्मच वेजिटेबल ऑयल गरम कर लिया। उस पर मैं डाल दूँगी तीन ड्राई रेड चिली और फिर मैं डाल दूँगी होल गरम मसाला। देखिए ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा सा डाल दूँगी। और फिर जब इससे अच्छा सा खुशबू आ जाए तब मैं इस पर डाल दूँगी बड़ी कटा हुआ प्याज। एक बड़ा सा इसका प्याज मैं यहाँ डालूँगी और उसको मैं थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करके फ्राई करूँगी। अब मैं इस पर डाल दूँगी एक टमाटर, जिसको मैं चार पीसेस में काट लिया। और टमाटर जब थोड़ा सा नरम हो जाए उस पर मैं डाल दूँगी एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर उसको मैं अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। अब मैं इस पर डाल दूँगी एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर और उसको मैं अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी दो मिनट तक।
अब मैं इस पर डाल दूँगी एक चम्मच जीरा पाउडर और इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। अब देखिए इससे ऑयल रिलीज़ हो रहा है। जब ऑयल रिलीज़ होगा तब आपको पता चलेगा कि ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया। इसी टाइम पे मैं डाल दूँगी बॉईल किया हुआ छोले और आलू। फिर उसको मैं मिक्सअप कर लूँगी। छोले और आलू को मैं अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी और अभी मैं इस पर पानी नहीं डालूँगी। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब इस पर पानी डालूँगी और इस पे मैं ऐसा कुछ मसाला डालूँगी ना बाद में तो जिससे इसका जो टेस्ट है वो और भी अच्छा आ जाते हैं। तो वो जानने के लिए आपको तो पूरा वीडियो देखना होगा, स्किप मत कीजिएगा। अब मैं इस पर पानी डाल दूँगी। ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी क्योंकि ये पहले से बॉईल किया हुआ है, तो इसीलिए थोड़ा सा पानी डालूँगी और फिर मैं ढक्कन लगा दूँगी जब तक अच्छी तरह से ये मिक्सअप ना हो जाए। इसी टाइम पे मैं डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक। मैं बॉईल करते समय थोड़ा सा नमक डाली थी, इसीलिए मैं उसी हिसाब से नमक डाल रही हूँ। अब मैं ढक्कन लगा दूँगी और मीडियम फ्लेम में इसको बना लूँगी। अब मैं पूरी बनाना शुरू करूँगी। जो आटा को मैं भून के रख दिया था उससे थोड़ा सा और मसल लूँगी और उससे छोटा छोटा लोइया मैं काट लूँगी। आप अपने हिसाब से इसको काटिए। मैं आपको साथ ये ट्रिक्स शेयर करूँगी कि जब आप आटा को भूनेंगे ना, उसी टाइम पे आप मैं जिस मात्रा में मतलब तेल और घी डाले थे उसी मात्रा में डालिए, उससे ज़्यादा मत डालिए तो आपका पूरी क्रिस्पी हो जाएगा और उससे कम अगर डालिएगा तो आपका पूरी नहीं फूलेगा। अब मैं इसको पेड़े जैसा बना लूँगी। देखिए सबको मैं ऐसे ही बना लूँगी। इसी टाइम पे मैं एक फ्राइंग पैन पे एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा और होल गरम मसाला, इस पे है लौंग, इलायची और दालचीनी। इसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, थोड़ा सा करके मैं इसको थोड़ा सा ठंडा करके इसको एक पाउडर बना लूँगी। अब मैं ढक्कन खोल के देख रही हूँ कि ये बन के तैयार हो गया। इसी टाइम पे मैं इस पे डाल दूँगी जो मसाला मैंने बना के रखे थे वो डाल के इसको मिक्सअप कर लूँगी और फिर मैं फ्लेम को ऑफ करूँगी और इसको सर्व करूँगी। इसके बाद मैं पूरी बना लूँगी। गर्मा गर्म पूरी के साथ मैं छोले को सर्व करूँगी। अब मैं पूरिया को बेल लूँगी। इसके लिए मैं ऑयल ले लिया। ऑयल में इसको डुबो के इसको मैं बेलन के मदद से बेल लूँगी। आप चाहो तो बेलन में थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हो ताकि ये चिपके ना। अब इसको मैं ऐसे बना लूँगी। देखिए पूरा राउंड शेप में मैं इसको बनाऊँगी, ज़्यादा पतला नहीं बनाऊँगी।
अब इसको बनाने के लिए मैं ऑयल और घी गरम कर लिया। आप चाहो तो सिर्फ घी से इसको बना सकते हो। ये अच्छी तरह से गर्म हुआ कि नहीं देखने के लिए मैं इस लोहिया से थोड़ा सा टुकड़ा लेके इस पर डाल दिया, आटे का तो टुकड़ा। तो अगर ये तेल के ऊपर आ जाए तो आप समझो कि ये गर्म हो गया अच्छी तरह से। अब मैं इस तेल पे पूरियों को फ्राई कर लूँगी। देखिए इसको डाल दिया और थोड़ा सा मैं प्रेस कर रही हूँ, हल्का हाथों से प्रेस कर रही हूँ, तो अब जाके ये अच्छी तरह से फूल गया। देखने में अच्छा लग रहा है ना, खाने का मन कर रहा है तो घर पे ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका ये जो पुड़िया है ये अच्छी तरह से फूला हुआ बना कि नहीं। अब मैं सर्व करूँगी इसको छोले के साथ। तो कैसा लगा आज का ये दोनों रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और नेक्स्ट दिन मुलाकात होंगे और नए एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।